नमस्कार बच्चों। बच्चों, आपके घर परिवार में कौन कौन रहते हैं? हाँ, सही कहा आपने। आपके माता पिता, दादा दादी, भाई बहन, नाना नानी, मौसा मौसी सभी लोग रहते हैं और एक दूसरे की सहायता करते हैं। तो बच्चों, आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं कक्षा तीसरी के हिंदी विषय में पाठ ग्यारह, दादाजी। इस कहानी को पढ़ते हैं। इस कहानी में दादाजी और विक्की हैं। उनके बीच क्या-क्या बातें हुई, आओ बच्चों पढ़ते हैं ये कहानी। विक्की को स्कूल से घर आने में देर हो गई थी। उसकी माँ चिंतित हो रही थी। उसकी चिंता एक और घटना ने बढ़ा दी। वे जब घर के बाहर लेटर बॉक्स में, लेटर बॉक्स मतलब जानते हैं ना, पत्र पेटी, हाँ, तो लेटर बॉक्स में चिट्ठियाँ देखने आई, तभी हवा का तेज़ झोंका आया और घर के किवाड़ एकाएक ऐसे बंद हुए कि खोले ही नहीं खुले। भीतर अकेले पिताजी रह गए। विक्की की माँ पुकारते पुकारते थक गई, लेकिन उन्होंने भीतर से कोई जवाब ही नहीं दिया। विक्की की माँ बेचारी रुआसी हो गई। आसपास के लोग घर के सामने इकट्ठे हो गए। विक्की के स्कूल में जब क्रिकेट का मैच समाप्त हुआ तब वह घर आया। घर के बाहर लोगों की जमा भीड़ को देखकर वह हैरान हो गया। हैरान मतलब हाँ, बहुत चक्का रह जाना या परेशान हो जाना, है ना। उसने देखा उसकी माँ बार-बार आंचल से आंखें पोंछ रही है। वह एकदम दौड़कर माँ के पास पहुँचा और उनसे पूछ बैठा, माँ क्या बात है, तू रो क्यों रही है? माँ तो कुछ बोल नहीं पाई, लेकिन पास में खड़ी उषा मौसी ने उसे बताया, घर का दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया है, पिताजी अंदर हैं, इधर से हम लोग आवाज़ें लगा रहे हैं, वे किवाड़ खोलते ही नहीं, दिखाई भी नहीं दे रहे हैं। विक्की ने हंसकर कहा, <laughs> माँ जरा जरा सी बात पर आंखों में आंसू भर लाती हो, लो मैं दादाजी से कहकर दरवाज़ा खुलवाए देता हूँ। इतना कहकर विक्की ने अपना बस्ता वहीं सीढ़ियों पर रखा और आम के पेड़ की ओर लपका। माँ ने उसे रोका, अरे बेटे पेड़ पर मत चढ़ना, कहीं तेज हवा के झोंके में।
माँ, तुम भी इस तरह डराने की बातें क्यों करती रहती हो? मुझे कुछ नहीं होगा, तुम देखती जाओ मैं क्या करता हूँ। आम के पेड़ की एक डाल विक्की के घर के खिड़की के बराबर जाती थी। विक्की पेड़ पर चढ़कर सरक सरक कर खिड़की के सामने पहुँच गया। कमरे और कमरे के बाहर का पूरा दृश्य उसे दिखाई दे रहा था, लेकिन वहाँ दादाजी नज़र नहीं आ रहे थे। वह टकटकी लगाए खिड़की की ओर देख रहा था। माँ ने पूछा, विक्की, पिताजी दिखाई पड़े? विक्की ने कहा, नहीं माँ। हाँ। दादाजी अब उसके सामने थे। उनके हाथ में मिठाई की प्लेट थी। विक्की की माँ ने विक्की के जन्मदिन के लिए मिठाइयाँ बनाई थी। लगता है दादाजी के हाथ में वे ही मिठाइयाँ पड़ गईं, लेकिन डॉक्टर ने तो उन्हें मिठाई खाने के लिए मना किया था। फिर दादाजी मिठाई क्यों खा रहे हैं? माँ बार-बार पिताजी के बारे में पूछ रही थी, लेकिन विक्की खामोश था। अचानक दादाजी की नज़र विक्की पर पड़ी। वे भौचक्के रह गए। उन्होंने होठों पर उंगली रखते हुए कहा, शुश, यानी चुप रहना। विक्की ने सोचा, दादाजी ने मेरी कई बार सहायता की है। छमाही परीक्षा का परीक्षा फल आया था, तब पापा जी की मार से दादाजी ने ही तो बचाया था। उन्होंने पिताजी से कहा था, अब मैं ही विक्की को गणित पढ़ाऊंगा। लगता है वह गणित में कमज़ोर है। मुझे भी इस समय दादाजी की सहायता करनी चाहिए। दादाजी का इशारा समझकर विक्की ने मुस्कुराते हुए गर्दन हिला दी। प्लेट को यथास्थान रखते हुए दादाजी ने तौलिए से मुंह पोंछा और वे दरवाज़ा खोलने आ पहुँचे। रात हुई। विक्की के जन्मदिन का समारोह मनाया जा रहा था। बच्चों ने खूब धूम धड़ाका किया। विक्की को तिलक लगाया गया। सब बच्चों ने गीत गाया, तुम जियो हजारों साल। विक्की ने अपने मित्रों को मिठाइयाँ खिलाई। फिर वह प्लेट लेकर दादाजी के पास गया। दादाजी, मुंह खोलिए, वह बोला। नहीं बेटा, मैं मिठाई नहीं खाऊंगा, डॉक्टर ने मना किया है।
दादाजी, डॉक्टर ने मना किया है, आप मिठाई नहीं खाएँगे। बताऊँ सबको दोपहर की बात? ना ना, कहते हुए दादाजी ने रसगुल्ला गपक लिया और वे बोले, तुम जियो हजारों साल। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी ना? हाँ, तो आप लोग भी समय आने पर सबकी सहायता कीजिए, यही तो अच्छी बात होगी ना। सबकी सहायता करेंगे तभी तो आपको भी कोई सहायता करने के लिए सामने आएगा। ठीक है बच्चों, अब चलो चलते हैं, अभ्यास कार्य करते हैं। पहला प्रश्न है, सही जोड़ी बनाओ। खंड आ में कुछ शब्द दिए गए हैं और खंड बा में कुछ शब्द दिए गए हैं, तो उसमें से आपको सही जोड़ी चुनना है। खंड आ में कुछ शब्द हैं भौचक्का, सहायता, यथास्थान, टकटकी लगाकर देखना। और खंड बा में शब्द हैं उचित जगह, बगैर पलकें झपकाए देखना, हक्का बक्का, मदद। तो इनको हम सही सही जोड़ी बनाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए पहला शब्द है भौचक्का। ये किसके साथ जुड़ेगा? हाँ, भौचक्का शब्द का किससे जुड़ेगा? हक्का बक्का से। ठीक है, दूसरा शब्द है सहायता। सहायता किससे जुड़ा है? मदद। सहायता मतलब मदद। तीसरा शब्द है यथास्थान, ये जुड़ेगा उचित जगह से। चौथा शब्द है टकटकी लगाकर देखना, ये किससे जुड़ेगा? हाँ, बगैर पलकें झपकाए देखना। ठीक है बच्चों, ये तो हुआ सही जोड़ी। अब अभ्यास कार्य आगे बढ़ाते हैं। प्रश्न दूसरा है, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर बताओ। इसमें पहला प्रश्न है, विक्की के घर कौन सा उत्सव मनाया जा रहा था? इसका उत्तर है बच्चों, विक्की के घर जन्म दिवस का उत्सव मनाया जा रहा था। प्रश्न दूसरा है, विक्की हैरान क्यों हो गया? उत्तर है, विक्की हैरान हो गया क्योंकि उसकी माँ रो रही थी। प्रश्न तीसरा है, दादाजी अंदर क्या कर रहे थे? तो बच्चों आपको पता है ना दादाजी अंदर क्या कर रहे थे? हाँ, इसका उत्तर है दादाजी अंदर मिठाई खा रहे थे। प्रश्न तीसरा है, नीचे कुछ एक वचन के शब्द लिखे हैं, उन्हें बहुवचन में बदलना है। तो बच्चों देखते हैं एक वचन में क्या-क्या शब्द है। मिठाई, खिड़की, साड़ी, बकरी, लकड़ी, सहेली। अब इसको बदलते हैं हम बहुवचन में, ठीक है।
तो चलिए, मिठाई का क्या होगा? मिठाइयाँ। और खिड़की का क्या होगा? खिड़कियाँ। चलिए, अगला है साड़ी। इसका क्या होगा? हाँ, साड़ियाँ। और बकरी का क्या होगा? बकरियाँ। और लकड़ी का क्या होगा? लकड़ियाँ। सहेली का क्या होगा? सहेलियाँ। बच्चों, अब ये है कुछ गृह कार्य के प्रश्न और इसे सोचकर आपको घर में लिखना है। प्रश्न पहला है, किवाड़ खोलने पर विक्की की माँ ने दादाजी से किवाड़ न खोलने का कारण जरूर पूछा होगा। दादाजी ने उस समय क्या बहाना बनाया होगा? सोच कर लिखो। प्रश्न दूसरा है, यदि विक्की दादाजी की मिठाई खाने वाली बात सभी को बता देता तो दादाजी क्या करते? और ये आखिरी प्रश्न है, तुम अपना जन्मदिन किस प्रकार मनाते हो? तो बच्चों, आप सभी लोग तो जन्मदिन मनाते होगे, तो आप लोगों को सोचने की बात ही नहीं है, ये तो आप ऐसे ही लिख सकते हैं। तो चलिए अब अगली कक्षा में मिलते हैं। नमस्कार।